ओके दोस्तों, तो इस वीडियो में हम सीखेंगे कि TDS का इंटरेस्ट कैसे कैलकुलेट किया जाता है late payment and late deduction का। क्यों सीख रहे हैं, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आप मंथ का कैलकुलेशन में कर दोगे गलती। यहाँ पे हम पर मंथ भी कैलकुलेट करना सीखेंगे and part of the month मतलब क्या होता है ये वाला पॉइंट भी अपने यहाँ पे सीखेंगे। बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है। एमसीक्यू में अगर क्वेश्चन आ गया तो मिस्टेक हो जाएगी, डिस्क्रिप्टिव में भी आएगा तो भी मिस्टेक हो जाएगी। छोटू सा वीडियो है, सुनते जाना देखते जाना, इजीली खत्म हो जाएगा। ठीक है, TDS का इंटरेस्ट पहली बात लगता कब है, तो सबसे पहला जो इंटरेस्ट लगता है वो लगता है मेरा लेट डिडक्शन में। अगर आपने लेट से डिडक्ट किया है TDS, यानी जिस दिन आपको काटना चाहिए था उस दिन आपने TDS नहीं काटा, आपने लेट मतलब थोड़े दिनों बाद TDS काट दिया, कुछ दिन बाद TDS काट दिया, तो आपको इंटरेस्ट लगेगा वन परसेंट पर मंथ और पार्ट ऑफ द मंथ करके। कब तक? जिस दिन नहीं काटा, जिस दिन काटना चाहिए था नहीं काटा, उस दिन से लेके जिस दिन TDS डिडक्ट किया उस दिन तक का लगेगा अपने को। और एक अपने को लगता है लेट पेमेंट का। लेट पेमेंट का अपने को कैसे लगता है? ये अपने को लगता है one point five percent per month और पार्ट करके। किस दिन से लगेगा? जिस दिन TDS डिडक्ट कर दिया till the date of payment, till the date of actual payment, one point five percent per month और पार्ट ऑफ द मंथ करके इंटरेस्ट लगेगा। क्लियर, सिंपल एकदम। अब देखो मंथ का कैलकुलेशन कैसे होता है। स्ट्रेट अब इस क्वेश्चन की तरफ आते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी है ये अपना, कंपाइलर का पेज नंबर है twenty. Okay, A sum of sixty thousand was paid to Mr. Dastur, an advocate, on first July toward fees for his professional services without deducting TDS. Oh my God, TDS deduct ही नहीं किया। Later on, a further sum of seventy thousand was paid to him in twenty-eighth February. twenty-eighth February को हमने further seventy thousand का पेमेंट किया है, from which thirteen thousand was deducted at source. तो कब डिडक्ट हुआ? ट्वेंटिएथ फरवरी को। बट सर हमने पेमेंट सेवेंटी थाउजेंड किया, थर्टीन थाउजेंड क्यों डिडक्ट हुआ? तो देखो सिक्सटी थाउजेंड जो हमने फर्स्ट जुलाई को किया था, सेवेंटी थाउजेंड जो हमने ट्वेंटिएथ फरवरी को किया था, टोटल कितना आया? वन लाख थर्टी थाउजेंड। इसका हमने किया टेन परसेंट, कितना हुआ? Thirteen thousand. सर टेन परसेंट क्यों किया? वन नाइनटी फोर जे का कितना है? टेन परसेंट है, तो टेन परसेंट का TDS यहाँ पे डिडक्ट होगा। तो तेरह हजार टोटल TDS डिडक्ट ट्वेंटिएथ फरवरी को हो जाता है। तो पहला सीन यहां देखो, पहले सिक्सटी थाउजेंड की बात करते हैं। सिक्सटी थाउजेंड का TDS किस दिन डिडक्ट हो जाना चाहिए था? जिस दिन पेमेंट हुआ, फर्स्ट जुलाई को। पर डिडक्ट किस दिन किया इन्होंने? इन्होंने डिडक्ट किया है ट्वेंटिएथ फरवरी को, ट्वेंटिएथ फरवरी को डिडक्ट किया। अब बात करें सेवेंटी थाउजेंड, कब पेमेंट किया? ट्वेंटिएथ फरवरी को पेमेंट किया। डिडक्ट कब किया? ट्वेंटिएथ फरवरी को। क्या सेवेंटी थाउजेंड में लेट डिडक्शन हुआ क्या? The answer is no, same day पे डिडक्ट हो गया जिस दिन होना चाहिए था, तो यहां पे कोई भी इंटरेस्ट नहीं आएगा। बट ये सिक्सटी थाउजेंड पे लेट डिडक्शन हुआ है क्या? The answer is yes. तेरह हजार रुपया किस दिन डिडक्ट किया? ट्वेंटिएथ फरवरी को, जिसमें वो सिक्सटी थाउजेंड का सिक्स थाउजेंड इंक्लूडेड है। तो यहाँ पे कितना अपने को इंटरेस्ट लगेगा? तो सिक्सटी थाउजेंड पे इंटरेस्ट नहीं लगेगा, सिक्सटी थाउजेंड का टेन परसेंट यानी जो TDS अमाउंट है, यानी छह हजार रुपए, उसका वन परसेंट पर मंथ और पार्ट ऑफ द मंथ करके। तो फर्स्ट जुलाई से ट्वेंटी फरवरी कितना होता है? जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, कितना हुआ? एट मंथ्स हुआ। तो कितना पे लगेगा लेट डिडक्शन पे? तो लेट डिडक्शन पे लगेगा एट मंथ का, वो भी सिर्फ और सिर्फ सिक्सटी थाउजेंड का टेन परसेंट। तो सिक्सटी थाउजेंड का टेन परसेंट डेट इज छह हजार हमने डिडक्ट नहीं किया था, तो इस छह हजार पे वन परसेंट एट मंथ करके लगेगा, डेट इज फोर एट्टी। अब बात करें लेट पेमेंट। लेट पेमेंट हमने किया है क्या? आगे पढ़ते हैं। जो तेरह हजार रुपए हमने डिपॉजिट किया था ट्वेंटी फरवरी को, उसको हमने डिडक्ट किया था ट्वेंटी फरवरी को, उसको हमने डिपॉजिट किया ट्वेंटी फिफ्थ जून को। ओ my God, late deposit कर दिया हमने। तो हमने डिडक्ट किस दिन किया? हमने डिडक्ट किया ट्वेंटी फरवरी को, ओके। और हमने पेमेंट कब किया? हमने पेमेंट किया है ट्वेंटी फिफ्थ जून को। ध्यान से पूरा फोकस इधर, ये है इंपॉर्टेंट चीज सीखने वाली, इसी के लिए सब कुछ कर रहे हैं, ठीक है। अब ध्यान से देखो, ट्वेंटी फरवरी से लेके ट्वेंटी सेवेंथ मार्च तक वन मंथ होगा। जी हाँ, डेट टू डेट कैलकुलेट होता है डीटी में, गलती मत करना। अब ट्वेंटी एट मार्च से लेके ट्वेंटी सेवेंथ अप्रैल तक होगा दूसरा महीना, फिर ट्वेंटी एट अप्रैल टू ट्वेंटी सेवेंथ मई तक होगा तीसरा महीना, और ट्वेंटी एट मई टू ट्वेंटी फिफ्थ जून। अब यहां पे हम ट्वेंटी फिफ्थ जून लिए हैं, इसको भी वन मंथ कंसीडर करेंगे। क्यों? वन परसेंट पर मंथ और पार्ट ऑफ द मंथ। देखो यहाँ पे एक महीना कंप्लीट नहीं हुआ, दो दिन कम है इसमें, फिर भी इसको एक पूरा महीना अपने कंसीडर करेंगे, पूरा वन मंथ कंसीडर करेंगे। तो ये कितना आ जाएगा? फोर मंथ्स आ जाएगा। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे लेट पेमेंट के लिए, हमने पूरा का पूरा तेरह हजार रुपया लेट पेमेंट किया है one point five percent per month करके फोर मंथ्स के लिए। तो thirteen thousand into one point five percent into four months हुआ सेवन एट्टी। तो ये है आपका इंटरेस्ट। अब यहाँ पे देखो गलती क्या कर दोगे, मैं तुमको वो भी सिखा दे रहा हूं। अगर ट्वेंटी फरवरी एंड ट्वेंटी फिफ्थ जून को अगर तुम वैसे कैलकुलेट करोगे ना, जैसे तुम अभी तक सीखते हुए आ रहे हो कि एक भी दिन है तो पूरा महीना ले लो, तो इसका मतलब फरवरी का भी तुम पूरा महीना लोगे। तो ट्वेंटी फरवरी मतलब फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, दोस्तों पांच महीने हो गए। बट पांच महीने हैं क्या? नहीं, फोर मंथ्स है। Five months is the wrong answer. तो यहाँ पे फोर मंथ्स तुमको लेना है। कैसा आया four months? Date to date calculate करके। सर मान लीजिए अगर इस क्वेश्चन में ट्वेंटिथ मई होता, ठीक है, अगर ट्वेंटिथ मई होता तब क्या होता? तो तब अपने यहाँ पे फॉल करते, तो सिर्फ थ्री मंथ्स अपने लेते। सर मान लीजिए अगर इस क्वेश्चन में ट्वेंटी नाइन्थ में होता, ट्वेंटी नाइन्थ में होता तो क्या करते? तो यहां तक तो सेम होता, 28 मई टू 29 मई, भले ही दो दिन है फिर भी इसको पूरा वन मंथ कंसीडर करते हैं, आंसर फोर मंथ्स ही होता। आशा करता हूँ ये डाउट अच्छे से सॉल्व हो गया होगा, बिकॉज ये बहुत ही क्रूशियल डाउट है पर मंथ वाला। तो देखो एग्जाम में हमारा सिर्फ एक ही क्वेश्चन आने वाला है इस इंटरेस्ट का, तो क्या करोगे, इस एक क्वेश्चन को अच्छे से ग्रैब करने के लिए तुम करोगे इस तरह प्रेजेंट, ठीक है। रफली करना है, एमसीक्यू आया तो रफली करना है, डिस्क्रिप्टिव आया तो ऐसे भी दिखा के आ जाओगे तो कोई दिक्कत नहीं है, अच्छा लगेगा। तो इस तरह करके जरूर करके आना, तो गलतियां कभी भी नहीं होंगी। सो इस वीडियो में इतना ही था, आपको यही सिखाना था मेरे को। और हाँ, टू डबल नाइन में हमारा International Taxation and Custom available है, उसको जरूर से परचेज कर लेना। अगर नहीं किया तो तुम्हारा कंप्लीशन अच्छे से हो जाएगा। सहज रिवीजन इस वीक आने वाला है, नेक्स्ट वीक मतलब हाँ इसी वीक में आने वाला है अपना सहज रिवीजन डीटी और आईडीटी का लाइव होगा, बहुत ज्यादा मजा आएगा। तो जरूर से चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना, इस वीडियो को भी मैक्सिमम लोगों के साथ शेयर कर देना। चलो जय Shri Ram, take care, all the very best.